हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ redmi का 9i sport, जिसमें password lock लग गया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसमें password lock लग गया है। अगर आपके फ़ोन में इस तरह से password lock लग जाता है और दूसरा कोई password lock डालने से नहीं खुलता है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं इसका password lock unlock करके आपको दिखाऊंगा, तो मेरे वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, इस फ़ोन को पावर ऑफ कर देंगे। तो इस साइड में इसका पावर बटन इसे हम लोग दबा के रखे रहेंगे। अब यहाँ पावर ऑफ पे टैप करके इस फ़ोन को ऑफ़ कर लेंगे। ठीक है, अब हमारा फ़ोन ऑफ हो गया है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, फ़ोन की इस साइड में सबसे ऊपर वॉल्यूम अप बटन है, उसके नीचे वॉल्यूम डाउन बटन है और सबसे नीचे पावर बटन है। तो हम लोग को क्या करना है, वॉल्यूम अप बटन को दबा के रखना है, उसके बाद जाके पावर बटन को दबाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वॉल्यूम अप बटन को हम लोग दबा दिए, उसके बाद जाके पावर बटन को दबा दिए। इसी तरह दबाए रखेंगे। जैसे यहाँ redmi लिख के आएगा पावर बटन छोड़ देंगे। थोड़ा समय लग रहा है यहाँ पर, थोड़ा सा पहले आपका फ़ोन वाइब्रेट भी होगा, लेकिन आपको इसी तरह बटन दबाए रखना है। जब यहाँ पर redmi लिख के आएगा तो हम लोग पावर बटन छोड़ देंगे। आ गया, पावर बटन छोड़ दिए। और जैसे यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा तो वॉल्यूम अप बटन को भी छोड़ देंगे। आ गया, वॉल्यूम अप बटन को भी छोड़ दिए। अब यहाँ आपके डिस्प्ले पे इस तरह से आ जाएगा। यहाँ ऊपर में लिखा हुआ है मेन मेनू, यहाँ पहला नंबर में लिखा है रिबूट, सेकंड में लिखा है wipe data. तो हम लोग को wipe data पे आना है। तो वॉल्यूम डाउन बटन दबा के wipe data पे आ जाएंगे। आ गए wipe data पे। अब हम लोग इसी पर रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए दबा देते पावर बटन। तो यहाँ पर लिख के आएगा wipe data. अब यहाँ पहला नंबर में लिखा है wipe ऑल data, सेकंड में लिखा है बैक टू मेन मेनू। तो हम लोग को wipe ऑल data पे ही रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए दबा देते पावर बटन। तो यहाँ पर लिख के आएगा confirm wipe off all data. यहाँ पहला नंबर में लिखा है कैंसिल, सेकंड में लिखा है कंफर्म। तो हम लोग को कंफर्म पे आ जाना है। तो वॉल्यूम डाउन बटन से कंफर्म पे आ जाएंगे। आ गए कंफर्म पे। अब हम लोग किसी पे रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए दबा देते पावर बटन। जैसे पावर बटन दबाएंगे हमारा फ़ोन जो wipe data factory reset हो जाएगा। ठीक है, हो गया। यहाँ लिखा चुका है data वाइप्ड सक्सेसफुली। अब यहाँ लिखा हुआ है बैक टू मेन मेनू, तो पावर बटन दबा के बैक हो जाएंगे। अब हम लोग फिर से मेन मेनू में आ गए हैं। यहाँ पर देखिए पहला नंबर में लिखा है रिबूट, तो हम लोग को रिबूट पे ही रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए दबा देते पावर बटन। तो यहाँ पर ऊपर में लिख के आएगा रिबूट। यहाँ पहले नंबर में लिखा है रिबूट टू सिस्टम, यहाँ सेकंड में लिखा है बैक टू मेन मेनू। तो हम लोग को रिबूट टू सिस्टम पे ही रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए दबा देते पावर बटन। जैसे पावर बटन दबाएंगे हमारा फ़ोन जो है रिबूट mode में चला जाएगा। तो यहाँ पर आपको पाँच से छः मिनट लगेंगे। तो जब तक हमारा फ़ोन रिबूट होकर खुद ब खुद स्टार्ट ना हो जाए तब तक हम लोग को वेट करना है। फ्रेंड, आपको मेरा वीडियो देखने में कैसा लग रहा है कमेंट्स में टाइप करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों को शेयर भी करें।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं ऐसे नए वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन जो आपको सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड, इसके अलावा मेरे चैनल पे आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे जिससे आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से और सरल तरीका से कर सकते हैं, जिसके लिए आपको मेरे चैनल पेज पे जाना होगा। वहाँ पर आपको मिलेगा प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट में जाए आपको बहुत सारे मॉडल के बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो को देखें और अपने फ़ोन का प्रॉब्लम सॉल्व करें। यहाँ पर मैंने अपने वीडियो थोड़ा सा भगा दिया हूँ ताकि यह वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। थोड़ी देर के बाद हमारा फ़ोन इसी तरह से खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ स्टार्ट पे टैप करेंगे और स्टेप बाय स्टेप जाके अपने फ़ोन को सेटअप करके चला सकते हैं। यहाँ से आगे बढ़ने के बाद अगर आप गूगल अकाउंट lock में फंस जाते हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, उस पर मैंने वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.